Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे prachin itihas बीए द्वितीय वर्ष चतुर्थ सेमेस्टर के model Paper के बारे में, और ऑब्जेक्टिव टाइप का model Paper होगा। आपको बता दूं कि इससे पहले एक model Paper हो चुका है जिसमें हमने शुरुआती छः चैप्टर से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों पर चर्चा करी थी और हमने चैप्टर के बारे में समझा भी था। शुरुआत में कुछ बातें मैंने आपको बताई, उसके बाद में मैंने एक प्रकार से ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को हल करवाया और बहुत ही विस्तार से हमने समझने का प्रयास किया था। लगभग एक घंटे का model Paper है वो, आप लोगों ने नहीं देखा तो प्लीज़ देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आपको बता दूं कि मैंने उसमें कहा था कि भाई अब हम जो दूसरा model Paper आएगा उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, तो वही model Paper यह है। आज के वीडियो के माध्यम से हम prachin itihas बी चतुर्थ सेमेस्टर के सेकंड model Paper के बारे में चर्चा करेंगे, यानी यह दूसरा model Paper होगा, ठीक है। और आज के वीडियो के माध्यम से हम लगभग जितने आपके बाकी चैप्टर्स बच रहे हैं, आपके लास्ट वाले छः चैप्टर्स, उनसे बनने वाले प्रश्नों के बारे में जानेंगे। उस वीडियो में हमने जो खास करके जो दक्षिण भारत का ऐतिहासिक स्रोत रहा है, खास करके और साहित्यिक स्रोत रहा है, और भी जो स्रोत रहे पुरातात्विक स्रोत, उन सभी के बारे में जाना। कहाँ के इतिहास के बारे में, political history of South India 1000 ईस्वी से लेकर के 1300 ईस्वी तक के समय काल के बारे में जो ग्रंथ हमको जानकारी देते हैं उनके बारे में हमने चर्चा करी, संगम साहित्य के बारे में चर्चा करी। तो शुरुआती चैप्टर, पहला नंबर चैप्टर आपका क्या है, अध्ययन के स्रोत यानी सोर्सेस ऑफ स्टडीज, किसके, political history of South India को जानने के, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक, तो 100 ईस्वी से लेकर के 1300 ईस्वी तक के इतिहास के बारे में। दूसरा चैप्टर हमने समझा साहित्यिक, जो एक प्रकार से संगम साहित्य, जिसके माध्यम से एक प्रकार से हमको जानकारी मिलती है खास करके 100 ईस्वी से लेकर के 1300 ईस्वी के बारे में, दक्षिण भारत के इतिहास के बारे में, पॉलिटिकल संरचना उसके बारे में समझना था हमको, यानी कि संगम साहित्य में राजनीतिक संरचना कैसी थी उसको समझना था। इसके बाद तीसरे चैप्टर में हमको समझना था पल्लव वंश के बारे में, वो हमने समझा। चौथा चैप्टर हमने राष्ट्रकूट वंश के बारे में जाना। पांचवा चैप्टर हमने आपको बताया था वातापी के चालुक्य वंश के बारे में। छठा चैप्टर हमने चर्चा करा था बेंगी के चालुक्य के बारे में। तो यहाँ से जितने प्रश्न बनने थे हमने चर्चा कर लिया। अब जो आज का वीडियो है इसकी बात की जाए तो आज के वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे सातवें चैप्टर के बारे में, आठवें चैप्टर के बारे में, नौवें और बारहवें तक यानी लास्ट चैप्टर की चर्चा करेंगे। सातवें चैप्टर में आपको पढ़ना है कल्याणी के चालुक्य वंश के बारे में, उसके बारे में चर्चा करेंगे। फिर हम आठवें चैप्टर में चोल वंश के बारे में देखेंगे। फिर नौवें वंश में हम सुदूर दक्षिण के जो चेर और पांड्य राजवंश है उनके बारे में जानेंगे। दसवें चैप्टर के अंतर्गत हम क्षेत्रीय राजवंश के बारे में चर्चा करेंगे। और ग्यारहवें चैप्टर में हम दक्षिण पूर्व एशिया में जो भारतीय संस्कृति का बढ़ावा एक प्रकार से हुआ है, यानी कि इजाफा हुआ है, प्रसार हुआ है, उस प्रसार के बारे में जानेंगे। और बारहवें चैप्टर में और लास्ट वाले चैप्टर में हम चर्चा करेंगे दक्षिण भारत में जो सामाजिक और आर्थिक जीवन रहा है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए हम चर्चा करते हैं उसी श्रृंखला में कि आखिरकार कल्याणी के चालुक्य वंश से कैसे कैसे प्रश्न आएंगे और खास करके कल्याणी का चालुक्य वंश है क्या।
तो ये model Paper आप लोगों ने देखा होगा, ये prachin itihas का जो प्रथम model Paper है बीए चतुर्थ सेमेस्टर का ये है, तो आप लोगों ने इसको देखा होगा। अब आइए हम चर्चा करते हैं, इन सभी प्रश्नों पर आपकी चर्चा हो चुकी है, सारे प्रश्न पर हमने बता चुका हूँ, ठीक है। और आपको बता दूँ इसका पीडीएफ जो होगा वो मैं अपने जो हमारा एप्लीकेशन है SHUKLA STUDY POINT का उस पर मैं सेंड कर दूंगा, तो आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो एक दो दिनों में आपको पीडीएफ मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो चिंता करने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है, चर्चा करेंगे हम। तो यहाँ पर किस कल्याणी के राजवंश के बारे में हमको चर्चा करना था, कल्याणी के चालुक्य वंश के बारे में, ठीक है। तो ये बेंगी के चालुक्य वंश से रिलेटेड प्रश्न है। हाँ, अब आ चुका है आपका कल्याणी के चालुक्य वंश से रिलेटेड प्रश्न। तो आइए हम इसी पर चर्चा करने का प्रयास करते हैं। कल्याणी के चालुक्य वंश एक प्रकार से क्या था, उदय कब हुआ और कौन-कौन से शासक या कौन-कौन से प्रश्न यहाँ से बनेंगे। तो अगर हम कल्याणी के चालुक्य वंश की बात की जाए तो दक्षिण भारत में राष्ट्रकूटों का जब पतन हुआ उसके बाद में आपको पता होगा कि कल्याणी के चालुक्य वंश का उदय होता है, चालुक्यों का उदय होता है, चालुक्य शासक आते हैं जब राष्ट्रकूटों का पतन होता है। और इस वंश के इतिहास पर सबसे अच्छा प्रकाश डालने वाला एक प्रकार से जो साहित्यिक साधन है वो उपलब्ध हो जाता है। और अभिलेख भी तमाम सारे हैं जो कि कल्याणी के चालुक्य वंश के बारे में अच्छी जानकारी देते हैं। और साहित्यिक साधनों में आपको पता होगा कि बिल्हण की एक रचना है विक्रमांक देवचरित, वो सर्वप्रथम और सर्वाधिक महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है कल्याणी के चालुक्य वंश के बारे में जानकारी देने के लिए, ठीक है। तो कल्याणी के चालुक्य वंश के बारे में जानकारी किस साहित्यिक स्रोत से प्राप्त होती है, तो बिल्हण का ग्रंथ है कौन सा, विक्रमांक देवचरित, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और विक्रमादित्य षष्ठ की उपलब्धियों पर प्रकाश डाला जाता है विक्रमांक देवचरित में। और विक्रमादित्य षष्ठ, खास करके जो छठे विक्रमादित्य हैं यानी विक्रमादित्य षष्ठ जिसको बोला जाता है, तो उन्होंने बिल्हण से प्रसन्न होकर के उन्हें विद्यापति की उपाधि भी दी थी। किसको, बिल्हण को विक्रमादित्य षष्ठ ने। चूँकि विद्यापति षष्ठ की उपलब्धियां थी, उन्हीं उपलब्धियों के बारे में इस पुस्तक में आपको जानकारी मिलेगी। तो उन्होंने विद्यापति की उपाधि दी थी किसको, बिल्हण को, ठीक है। और ख़ास करके <coughs> रन्न का ग्रंथ है गदायुद्ध, ये भी एक प्रकार से इस काल के सामाजिक जीवन के बारे में जानकारी देता है कल्याणी के चालुक्य वंश के बारे में। तो कहीं ना कहीं पे इसके अलावा कल्याणी के चालुक्य वंश के सामंतों के कन्नड़ भाषा के अभिलेख भी खास करके मिलते हैं जो कि इस समय के इतिहास के बारे में हमको जानकारी देते हैं। विक्रमादित्य षष्ठ के काल में आपको पता होगा विज्ञानेश्वर ने याज्ञवल्क्य की स्मृति की मिताक्षरा नामक टीका भी लिखी थी इसी समय। तो मिताक्षरा टीका आपको पता होगा, बड़ी फेमस टीका है। और इसमें उन्होंने विक्रमादित्य षष्ठ की भी प्रशंसा की है विज्ञानेश्वर महोदय ने, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पे आप देखिएगा। और इसके अलावा अभिलेखिक साक्ष्यों में अगर देखेंगे तो इन्हें बादामी के, मतलब कि बादामी के चालुक्यों का वंशज माना जाता है कल्याणी के चालुक्यों को, और अयोध्या का मूल निवासी बताया गया है कल्याणी के, कल्याणी के चालुक्यों को, ठीक है। <coughs> ये चीज़ें ध्यान रखिएगा।
विक्रमादित्य षष्ठ के कैथोल अभिलेख में ये बात मिली हुई लिखती है कि उनसठ चालुक्य राजाओं ने अयोध्या में राज्य किया और फिर वे दक्षिण में चले गए और दक्षिण में राष्ट्रकूटों को पराजित करके अपने वंश का फिर से वहाँ पर पुनरुद्धार करते हैं। और गदायुद्ध एक प्रकार से जो है, गदायुद्ध क्या है, एक ग्रंथ है जो कि रन्न महोदय ने लिखी है। तो गदायुद्ध में उल्लेख है कि दक्षिण भारत में राष्ट्रकूटों को परास्त करके चालुक्य वंश की स्थापना की गई और किसने किया था ऐसा, श्रेय इसका जाता है जयसिंह महोदय को। तो जयसिंह राजा थे, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने चालुक्य वंश की स्थापना करी थी राष्ट्रकूटों को पराजित करके, ठीक है। और विक्रमांक देव चरित्र में उल्लेख है कि पृथ्वी से नास्तिकता को समाप्त करने के लिए ब्रह्मा ने अपने चुलुक यानी कि चुल्लू से वीर पुरुष को पैदा किया और इसी से चालुक्य वंश की उत्पत्ति मानी जाती है। जबकि कल्याण लेख की बात की तो कल्याण लेख में भी ब्रह्मा को ही चालुक्यों का आदि पूर्व मतलब पूर्वज माना जाता है, वंशज मतलब एक प्रकार से पूर्वज माना जाता है और उन्हीं के वंशज है ब्रह्मा के, ऐसा माना जाता है चालुक्य वंश के जो शासक रहे हैं। और बाद में तमाम सारे लेख आते हैं, उनके माध्यम से हमको पता चलता है कि इनका संबंध बादामी के जो चालुक्य रहे हैं, तो बादामी के चालुक्य वंश से स्थापित बहुत सारे लोग करते हैं और इन्हें विक्रमादित्य द्वितीय के छोटे भाई का वंशज बताया जाता है, कल्याणी के चालुक्य वंश के जो राजा रहे हैं। और चालुक्य खास करके कन्नड़ देश के मूल निवासी थे, अयोध्या के साथ इनका संबंध था और इसका कोई स्पष्ट प्रमाण नहीं मिलता कि ये अयोध्या में रहते थे या अयोध्या में शासन किए हैं। मूलतः ये वातापी के चालुक्य कुल से ही संबंधित है। अगर तमाम सारे साक्ष्यों को पढ़ें तो इसके बारे में हमको पता चलता है कि भाई जो जो कल्याणी के चालुक्य वंश के शासक हैं, ये जो वातापी के एक प्रकार से चालुक्य वंश है उन्हीं से रिलेटेड रहे हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो कुल मिलाकर के कल्याणी के चालुक्य वंश का प्रथम ज्ञात शासक जो माना जाता है वो है भीम प्रथम, ठीक है। और बादामी के चालुक्य विजयादित्य का पुत्र और विक्रमादित्य का द्वितीय जो थे उनका छोटा भाई था कौन, भीम प्रथम, ठीक है, तो उसी से माना था। और भीम प्रथम के बाद आपको पता होगा कीर्ति वर्मा तृतीय आते हैं, फिर तैलप प्रथम आते हैं, फिर विक्रमादित्य तृतीय, फिर भीमराज द्वितीय, फिर अय्यण प्रथम, फिर विक्रमादित्य चतुर्थ, इन सभी के नाम मिलते हैं और फिर धीरे धीरे यह वंश आगे बढ़ता है। तो ये एक प्रकार से इसके बारे में कुछ बातें मैंने आपको बताई जो कि इंपॉर्टेंट थी, ओके। अब आइए यहाँ से बनने वाले बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जान लेते हैं जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न आपका आ चुका है, देखिएगा। पहला प्रश्न है, कल्याणी के चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था? The founder of the Chalukya dynasty of Kalyani was, बताएं। तो कल्याणी के जो चालुक्य वंश है उसका संस्थापक कौन था भाई? उसका संस्था उनका संस्थापक कौन था? तो तैलप द्वितीय माना जाता है इसका संस्थापक कौन था भाई? तैलप द्वितीय जो था ये इसका संस्थापक माना जाता है कल्याणी के चालुक्य वंश का। वास्तविक संस्थापक बोले तो तैलप द्वितीय को माना जाता है। और खास करके विक्रमादित्य चतुर्थ और उनकी कलचुरी वंश की राजकुमारी थी, उन, उनका नाम था बोथा। तो बोथा देवी और विक्रमादित्य चतुर्थ का लड़का था तैलप द्वितीय। और इतिहास में इसे तैल या तैलप या तैलप आदि नामों से हम लोग जानते हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। और इसका जो विवाह हुआ था वो रट्ट शासक थे भामा शाह, उनकी पुत्री थी जाकब्बा देवी, उनसे इनका विवाह हुआ था। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। तो एक प्रकार से ये ध्यान थोड़ा सा रखिएगा, ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो खास करके ये जो है एक प्रकार से इस वंश का, कल्याणी के चालुक्य वंश का कौन था भाई, संस्थापक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, दूसरा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। कल्याणी के चालुक्य जो थे, प्रश्न आपका क्या है, कल्याणी के चालुक्य स्वतंत्र होने के पूर्व किस राजवंश के सामंत के रूप में शासन करते थे? The Chalukyas of Kalyani ruled the feudatories, जो कुछ भी लिखा है, of which dynasty before becoming independent. तो प्रश्न आपका क्या है कि कल्याणी के चालुक्य स्वतंत्र होने के पूर्व यानी स्वतंत्र होने के पहले किस राजवंश के सामंत के रूप में शासन करते थे? तो ये राष्ट्रकूट के एक प्रकार से वंश में शासन करते थे सामंत के रूप में। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तीसरा नंबर प्रश्न देखेंगे। कल्याणी के पूर्व इस राज्य की राजधानी क्या थी, बताएं। Before Kalyani was the capital of this state, Manyakhet, Kanchi या मदुरै या फिर उरैयूर। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर होगा मान्यखेत। कल्याणी के पूर्व जो है इस राज्य की जो राजधानी थी मान्यखेत थी। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, चौथा नंबर प्रश्न है, कन्नड़ के सुप्रसिद्ध कवि रत्न जो सॉरी रन्न जो थे किस शासक के दरबार में रहते थे, बताएं। तो कन्नड़ के सुप्रसिद्ध कवि हैं रन्न, और उनके जो ग्रंथ है मैंने आपको बताया था उस ग्रंथ के बारे में। तो एक प्रकार से ये किस शासक के दरबार में रहते थे? The famous poet of Kannada Ranna was in the court of court of which ruler, बताएं। सत्याश्रय के दरबार में या विक्रमादित्य षष्ठ के या सोमेश्वर प्रथम या तैलप द्वितीय। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, तैलप द्वितीय। Okay, option number D correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, पांचवा नंबर प्रश्न है, रन्न कवि को किस उपाधि से विभूषित किया गया था? तो रन्न कवि को किस उपाधि से विभूषित किया गया था भाई? तो इनको विभूषित किया गया था विद्यापत सॉरी किसके उपाधि से विभूषित किया गया था भाई? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे, फटाफट से। <coughs> सॉरी, थोड़ा सा तबीयत मेरी खराब है तो इसीलिए बताइए भाई। तो बिल्हड़ को मिली थी विद्यापति की उपाधि, ठीक है। और रन्न कवि को खास करके जो उपाधि मिली थी वो कौन सी उपाधि थी भाई? तो उस उपाधि का क्या नाम है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। पांचवें करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कवि चक्रवर्ती की उपाधि इसको मिली थी, ठीक है, रन्न कवि को। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बात की जाए, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अच्छा, रन्न कवि की अगर बात की जाए तो रन्न कवि की कौन सी रचना है? गदायुद्ध जो है इनकी रचना है, ठीक है। और बिल्हड़ की कौन सी है? विक्रमांक देवचरित है। ओके, अगला प्रश्न आपका है कि शासक को जो है नृपति भोजक मतलब नृपति भोज कमल चंद्र कहा गया है, फटाफट से आप बताएंगे। Which ruler has been called, बताएं नृपति भोज कमल चंद्र, बताएं किस शासक को कहा गया है। तो फटाफट से आप बताने का प्रयास करें किस शासक को कहा गया भाई, तो जयसिंह द्वितीय को कहा गया। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, सातवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है कल्याणी के चालुक्य वंश का महानतम शासक था। Who was the greatest ruler of Chalukya dynasty of Kalyani, यानी कल्याणी का जो, अ, कल्याणी के चालुक्य वंश का जो महानतम शासक था वो कौन सा शासक था। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा फटाफट से आप बताएंगे। तो सोमेश्वर प्रथम को माना जाता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, आठवां नंबर प्रश्न है कल्याणी के चालुक्य वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था, बताएं। The most famous ruler of the Chalukya dynasty of Kalyani was, सबसे मोस्ट पॉपुलर जो शासक था, एक प्रकार से फेमस जो प्रसिद्ध शासक था चालुक्य वंश का, वो कौन, मतलब कि, अ, कल्याणी के चालुक्य वंश का वो कौन सा शासक था भाई, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो वो था विक्रमादित्य षष्ठ। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, नौवां नंबर प्रश्न है कल्याणी शासन से चोलों का सबसे दीर्घकालिक संघर्ष किसके काल में प्रारंभ हुआ। In whose period did the longest struggle of the, uh, Chol, Cholas with the Kalyani rule begin, बताएं कल्याणी के शासन से चोलों का सबसे लंबे समय तक यानी दीर्घकालिक संघर्ष किसके काल में प्रारंभ हुआ, सत्याश्रय के, सोमेश्वर प्रथम के या सोमेश्वर तृतीय के या तैलप द्वितीय के। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल आप सभी लोग करेक्ट आंसर बता रहे हैं, सोमेश्वर प्रथम is right answer. Option number इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ सकता है, आपके एग्जाम में पूछा सकता है। प्रश्न है कि चालुक्य विक्रम संवत का प्रवर्तन किस राजा ने राजरोहण के समय किया था। Which king started the Chalukya Vikram Samvat at the time of his accession, बताएं चालुक्य जो थे, चालुक्य विक्रम संवत का प्रवर्तन किस राजा ने राजारोहण के समय किया था, चालुक्य विक्रम संवत का। तो इसका प्रवर्तन जो किया था वो किसने किया था भाई, इसका प्रवर्तन किया था विक्रमादित्य षष्ठ ने। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, ग्यारहवां नंबर प्रश्न है किस राजा के काल में राज परिवार की स्त्रियां प्रशासनिक पदों पर कार्यरत, मतलब कार्यरत थीं, यानी कि during the period of which king the women, uh, of the royal family were working on administrative post, posts. बताएं किस राजा के काल में राज परिवार की जो स्त्रियां थीं वो प्रशासनिक पदों पर कार्यरत थीं भाई, तो उस शासक का क्या नाम है। बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी क्या आ रहे हैं, विक्रमादित्य षष्ठ इज राइट आंसर। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
तो आप सभी लोग बहुत अच्छे तरीके से आंसर कर रहे हैं। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा ताकि टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप आसानी से इसी प्रकार से हर एक चैप्टर से रिलेटेड वीडियो को पाते रहें। और आज ये ये दो वीडियो हैं, दो वीडियो के माध्यम से आप संपूर्ण सिलेबस के बारे में जानकारी ग्रहण कर पाएँ, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, आपसे प्रश्न यह पूछता कि बिल्हड़ के शासक के दरबारी कवि थे, यह भी पूछ सकता है, तो आप बता दीजिएगा विक्रमादित्य षष्ठ के दरबार में एक प्रकार से रहा करते थे और इनको विद्यापति की उपाधि विक्रमादित्य षष्ठ ने ही दी थी। बिल्हड़ की रचना है विक्रमांक देवचरित, जो कि बड़ी फेमस है और विक्रम मतलब विक्रमादित्य षष्ठ के बारे में जानकारी देती है और उनके एक प्रकार से जो उपलब्धियां रही उनके बारे में बताई बताने का प्रयास करती है। इसीलिए <coughs> कल्याणी के चालुक्य वंश के इतिहास के स्रोत के रूप में जाना जाता है बिल्हड़ की रचना विक्रमांक देवचरित। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। आपसे अभी पूछ सकता है कि मानसोल्लास एक ग्रंथ है, इसके लेखक कौन है? तो मानसोल्लास जो ग्रंथ है इसके लेखक हैं भाई कौन है बताइए बताइएगा। तो इसके लेखक हैं सोमेश्वर तृतीय। ठीक है, ये बात ध्यान रखिए, एग्जाम में प्रश्न आपसे पूछा सकता है। ठीक है, अच्छा एक प्रश्न आपका और बन सकता है कि कल्याणी के जो चालुक्य वंश है इसका अंतिम शासक कौन था? तो इसका जो अंतिम शासक था कल्याणी वंश का वो सोमेश्वर चतुर्थ था, ये बात ध्यान रखिएगा। अगर आपसे प्रश्न पूछेगा कि जो है भूलोक मल्लवर्ष नामक संवत का प्रवर्तन किस शासक ने किया था, तो भूलोक मल्लवर्ष नामक जो संवत है इसका प्रवर्तन किया था किसने भाई? सोमेश्वर तृतीय ने ही किया था, तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। और सोमेश्वर चतुर्थ ने ये जो है अंतिम शासक है कल्याणी चालुक्य वंश का। ठीक है, कल्याणी के चालुक्य वंश का। आगे बढ़ते हैं, अगला जो चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर आठ, और चैप्टर नंबर आठ की अगर बात की है तो इसमें आपको पढ़ना है चोल वंश के बारे में। चोल वंश की अगर बात की जाए तो दक्षिण भारत के सुदूर तमिल प्रदेश जो पड़ता है आप देखते हैं तो दक्षिण में जो एकदम से नीचे तमिलनाडु आपको पता होगा, तो तमिल प्रदेश उसी में विशिष्ट स्थान बनाने वाले जो राजवंश हैं उनमें चोल राजवंश का अपना महत्व है। और कहीं ना कहीं पे आप देखिएगा प्राचीन राज्य चोल देश या तोंड मंडलम पेन्नार और जो है बेल्लारू नदियों के बीच स्थित था या स्थित रहा होगा, ऐसा मानना विद्वानों का। और इनकी सीमा जो है खास करके भौगोलिक सीमा की बात की जाए तो इनके शक्ति और सामर्थ्य के अनुसार समय समय पर बदलती रही। और प्रारंभ में इन्होंने खास करके तिरुचन्नापल्ली के पास एक स्थान पड़ता है उरैयूर, और या फिर उसी उरैयूर को उदयपुर भी कहा जाता तो उसको पहले अपनी राजधानी बनाई इन लोगों ने, चोलों ने। और आगे चल करके कावेरी पट्टनम और तंजौर और इसके अलावा गंगे कोंड चोलपुरम, ये सब राजधानी इनकी बनती है। तो तंजौर, ठीक है, कावेरी पट्टनम और गंग जो है गंगे कोंड चोलपुरम, ये राजधानी भी परिवर्तित हुई है चोल वंश के शासकों की, ये बात ध्यान रखिएगा। और चोल राजवंश के इतिहास की पर प्रकाश डालने की अगर बात की जाए तो खास करके उन ग्रंथों में नाम आता है सबसे पहले प्राचीन तमिल साहित्य या संगम साहित्य जो है सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। चोल राजवंश के बारे में संगम साहित्य से हमको बहुत ज़्यादा जानकारी मिलती है। और इसके अलावा आप देखिएगा कि और तमाम प्रकार के जैसे कि लेखक रहे हैं, जैसे टालेमी वगैरह के विवरण से भी प्राप्त होता है इस समय के इतिहास के बारे में जानकारी हमको, या चोल वंश के बारे में जानकारी मिलती है। ठीक है, और आप देखिएगा कि चोल साहित्य का दसवीं इतिहास जो है दसवीं से ग्यारहवीं शताब्दी में शैव संतों के द्वारा जो चरित काव्य लिखे गए हैं उनसे भी ज्ञात होता है। और इसी आधार पर सोकी कल्लार ने खास करके एक रचना लिखी तिरुतोंडर तिरुतोंडर मतलब पुराणम, तिरुतोंडर पुराणम पुराणम ये रचना है। और इस रचना को लिखा किसने? सोकी कल्लार ने। ओके, बात ध्यान रखिएगा। और खास करके इसे पेरिय पुराणम भी कहा जाता है, ठीक है। तिरुतोंडर पुराणम को एक नाम से और जानते हैं, उस, उसका क्या नाम है अगला? पेरिय पुराणम भी कहा जाता है। और इसमें लगभग तिरसठ अलवारों के जीवन चरित्र का चित्रण आपको मिलेगा। तो एक प्रकार से कहीं ना कहीं पे ये रचनाएँ जो हैं जानकारी प्रदान करती हैं चोल वंश के बारे में। आइए चोल वंश से जो बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न है इसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। चोल राजवंश की बात की जाए तो इसके इतिहास पर प्रकाश डालने वाले खास करके क्लासिकल लेखक और जो विदेशी यात्री रहे हैं उन लोगों की बड़ी अच्छी भूमिका रही है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते और भी चीज़ों को जानने का हम प्रयास करते हैं। चोल राजवंश से बनने वाले देखते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि आपकी परीक्षा में आ सकते हैं। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखिएगा। पहला प्रश्न है, चोल वंश का उत्कर्ष भौगोलिक रूप से किस क्षेत्र में हुआ था? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे, बताएँ। In which region did the Chola dynasty flourish geographically, बताएँ। मतलब इसका जो उदय हुआ, उत्कर्ष हुआ है, वो कब हुआ है, बताएँ। मतलब किस प्रदेश में हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तमिल क्षेत्र में हुआ है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो आपका है दूसरा नंबर, चोल शासकों के प्रारंभिक इतिहास पर प्रकाश डालने मतलब कि डालने वाले जो ग्रंथ हैं उनका नाम बताएँ। The text the throw light on the early history of the Chola rulers are, बताएँ। <coughs> चोल शासकों के प्रारंभिक इतिहास पर प्रकाश डालने वाले ग्रंथ हैं कौन से ग्रंथ के बारे में जानकारी मिलती भाई? तो बिल्कुल संगम साहित्य जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संगम साहित्य चोल शासकों के बारे में प्रारंभिक इतिहास के बारे में उनके बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, तीसरा नंबर प्रश्न है, चोल वंश के प्रारंभिक काल का प्रथम नरेश कौन था? Who was the first king of the early period in the Chola dynasty? Chola वंश के प्रारंभिक काल का प्रथम नरेश कौन था, प्रथम राजा कौन था, प्रथम शासक कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बिल्कुल आप सभी लोग करिकाल, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न अगला है, अंधकार काल के बाद नौवीं शताब्दी में चोलों का उत्कर्ष किसके नेतृत्व में हुआ था? Under whose leadership did the Cholas rise after the dark period in the ninth century? बताएँ, अंधकार काल के बाद नौवीं शताब्दी में चोलों का उत्कर्ष किसके नेतृत्व में हुआ था? आदित्य प्रथम के या राजराज के या फिर गंडरादित्य के या फिर विजय मतलब कि विजयालय के, बताए विजयालय के।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका विजयालय, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, पांचवा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, सुंदर चोल किस शासक का उपनाम था? बताएँ, Sundar Chola was the surname of which ruler. तो सुंदर चोल की अगर बात की जाए तो किस शासक का नाम था भाई? तो सुंदर चोल नाम था परांतक द्वितीय का। ऑप्शन नंबर इसका बी में दिया, परांतक द्वितीय करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, छठवां नंबर प्रश्न है, अरु मोली, अलू, अरु मोलीवर्मन जो था ये किस चोल शासक का नाम था? बताएं। तो Arulmozhivarman was the name of which Chola ruler, तो उसका क्या नाम था बताएं। अरुमोलिवर्मन किस चोल शासक का नाम था भाई? तो ये नाम किसका था? राजराज प्रथम का ही ये नाम था। ऑप्शन नंबर इसका ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा में आपके आ सकता है। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, सातवां नंबर प्रश्न है, तंजौर के बृहदीश्वर मंदिर का निर्माण किस चोल शासक ने करवाया था? Which Chola, Chola ruler built the Brihadeeswara temple of Tanjore, बताएं। तंजौर का जो बृहदेश्वर मंदिर है उसका निर्माण किस चोल शासक ने करवाया था? तो इसका निर्माण जो करवाया था वो राजराज प्रथम ने करवाया था, ये बात ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अच्छा, ये प्रश्न आप ऐसे भी पूछ सकता है कि तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किस, किन शासकों ने करवाया था? तो आप बताएंगे चोल शासकों ने। अच्छा, पूछे किस चोल शासक ने करवाया था तो, तो आप बताएंगे राजराज प्रथम ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, आठवां नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। किस शासक ने श्री विजय के शैलेंद्र सम्राट को नागपट्टनम में बौद्ध विहार बनाने की अनुमति दी थी? Which ruler allowed Shailendra emperor, emperor of Sri Vijaya to build a Buddhist vihara, बताएं, एट नागपट्टनम। किस शासक ने श्री विजय के शैलेंद्र सम्राट को नागपट्टनम में बौद्ध विहार बनाने की अनुमति दी थी? तो किस शासक ने दी थी भाई? तो राजराज प्रथम ने ही दी थी। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, आप सभी लोग उत्तर दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नौवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, गंगे कोंड चोल किस शासक की उपाधि थी? बताएं। गंगे कोंड चोल जो है वा मतलब बताएं तो किस शासक की उपाधि थी? Gangaikonda Chola was the title of which ruler, बताएं किसकी थी उपाधि ये? तो ये उपाधि थी राजेंद्र प्रथम की। ऑप्शन नंबर डी में दिए हैं राजेंद्र प्रथम, करेक्ट आंसर हो जाएगा। दसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है कि शासक ने शक्तिशाली नौसेना के साथ कडारम और श्री विजय के विरुद्ध अभियान किया था? बताएं। Which ruler campaigns against Kadaram and Sri Vijaya with a powerful navy. किस शासक ने शक्तिशाली नौसेना के साथ कडारम और श्री विजय के विरुद्ध अभियान किया था? तो उस शासक का क्या नाम है भाई? तो उस शासक का क्या नाम था? बिल्कुल राजेंद्र प्रथम ही है वो। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवा क्वेश्चन आप देखिएगा, पंडित चोल किस शासक की उपाधि थी? तो Pandit Chola was the title of which ruler? राजा राजा अधिराज या राज राज प्रथम, राजेंद्र प्रथम या गंडरादित्य? तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा ग्यारहवें का? बिल्कुल आप सभी को करेक्ट आंसर है राजेंद्र प्रथम। पंडित चोल की उपाधि इसी को दी थी, राजेंद्र प्रथम को ही। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। बहुत अच्छे तरीके से आप लोग आंसर कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। इसी प्रकार से अपना प्रेम हमेशा बनाए रखेंगे और इसी प्रकार से उत्तर वगैरह देते रहेंगे और अपनी तैयारी विधिवत तरीके से कर लीजिए, चूँकि यही प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। और भी आपसे प्रश्न पूछ सकता है भाई, बताएं, और भी आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि जो है एक प्रकार से प्रश्न आपसे पूछ सकता है कि कोप्पम के युद्ध में किस शासक का प्राणांत हो गया था? बहुत इंपॉर्टेंट युद्ध है कोप्पम का युद्ध। तो इस युद्ध में राजा अधिराज, मतलब कि जो राज अधिराज प्रथम है, ये प्राणांत हो गया था, इसकी मृत्यु हो गई थी, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, तो ये ऐसे प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। अगला जो चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर नौ, चैप्टर नंबर नौ की बात की जाए तो आपको इसके अंतर्गत क्या पढ़ना है, सुदूर दक्षिण के जो चेर और पांड्य राजवंश है उनके बारे में पढ़ना है। तो चेर राजवंश की अगर बात की जाए जो सुदूर दक्षिण के रहे हैं, सुदूर दक्षिण, सुदूर पूर्व थोड़ा सा गलत निकल गया था, सुदूर दक्षिण, ठीक है। तो सुदूर दक्षिण के जो चेर राजवंश रहा है या पांड्य राजवंश रहा उनके बारे में जानना है। तो चेर राजवंश की बात की जाए तो खास करके जो आधुनिक केरल प्रांत है इस समय का, जो केरल राज्य है, तो उसी प्रांत में प्राचीन चेर राज्य जो था वो स्थित था। और इसके अंतर्गत खास करके उस समय त्रावणकोर, कोचीन और मालाबार का कुछ तटीय क्षेत्र जो था वो सम्मिलित था। और यह भी प्राचीन तमिल राज्य था जिसका उल्लेख जो है अशोक का जो तेरहवां शिलालेख है उसमें सुदूर दक्षिण स्थित राज्य के संदर्भ में हुआ था, इसका उल्लेख चेर राजवंश का। <coughs> ठीक है, चेर या केरल जिसको आप कहते हैं, तो केरल ये जो देश पांड्य राज्य के उत्तर मतलब कि के पश्चिम और उत्तर में स्थित था। और संगम काल में इसकी राजधानी वंजी या फिर करियूर थी, ऐसा माना जाता है, ऐसा साक्ष्य मिलता है। और बाद में इसकी राजधानी तोंडी बन गई और इसका राजचिन्ह जो था चेर राजवंश का वो धनुष था, ये बात ध्यान रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में प्रश्न बन सकता है। और इस वंश के कुछ महत्वपूर्ण शासकों के विषय में सूचना जो मिलती है वो संगम साहित्य से भी मिलती है। तो कहीं ना कहीं पे सुदूर दक्षिण के जो चेर राजवंश है इनके बारे में कुछ इस प्रकार से चीज़ें मैंने आपको बताई। इसमें कई सारे, और प्रथम चेर शासक जो था ये जो है उदयन जेरल नाम था उसका, और लगभग इसका शासन शासनकाल जो रहा 130 ईस्वी में माना जाता है। और इसके बारे में कथा मिलती है कि इसने महाभारत के युद्ध में भाग लेने वाली सेनाओं को भोजन कराया था और इसी से इसे महाभोजन या फिर उदयन जेरल की उपाधि भी दी जाती है। किसको? उदयन जेरल को, जो कि चेर राजवंश का एक प्रकार से प्रथम शासक है। ऐसा माना जाता है कि ये महाभारत का जब युद्ध हुआ हो रहा था तो सेनाओं को इसने क्या करवाया था? भोजन करवाया था, तो इसीलिए इसको इसका नाम ये पड़ा, ठीक है, महाभोजन या फिर उदयन जेरल, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद में आपको पता होगा जो है नेदुन जेरल अदान आता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट शासक है ये भी। इसके अलावा जो है कुट्टवन महोदय आते, ये भी एक शासक है कुट्टवन, ठीक है। छोटे भाई कुट्टुवन ने कोंगू के युद्ध में सफलता प्राप्त करके चेर राज्य को पूर्वी और पश्चिमी समुद्र तक विस्तार किया था और खास करके छोटा भाई था ये जो है नेदुन जेरल अदान का, कौन? कुट्टुवन, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। इसके बाद में सेन गुट्टट गुट्टवन आते हैं और भी तमाम सारे अंदुवन आते हैं और जो है पेरुन जेरल इरन पोराई आते हैं। तो ये सब विद्वान मतलब कि ये सब शासक आते हैं जो कि शासन करते हैं। और आप देखिए चेर जो वंश है इसका अंतिम शासक जो है वो खास करके उसका नाम तो बड़ा लंबा है, खास करके ईरन पोरई लास्ट नाम मैं बोल पा रहा हूँ तो वो है, ठीक है। तो कुडक कोइन कोइलंजेरल ईरन पोरई नाम है उसका पूरा। 190 ईस्वी के आसपास शासन था इसका, ठीक है। और लगभग 290 ईस्वी के एक अन्य चेर शासक का उल्लेख भी मिलता है और जिसका नाम हाथी की आंख वाला जो है सैये था। सैये को पांड्य शासक खास करके नेदुनजेलियन ने परास्त करके चेर स्वाधीनता का अंत कर दिया। तो कहीं ना कहीं पे ये एक प्रकार से चेर राजवंश जो है दक्षिण का, केरल का, उसके बाद में शासन आता है पांड्य राजवंश का। और खास करके प्राचीन तमिल राज्य का तीसरा राज्य जो है पांड्य राजवंश रहा था, मतलब कि था। और इसमें प्रारंभ में खास करके तिनबेली, रामनाडु, मदुरई ये सब क्षेत्र सम्मिलित थे पहले। और पांड्य राज की अत्यंत प्राचीन राज्य था और खास करके जिसका उल्लेख रामायण में, महाभारत में, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में और अशोक के अभिलेखों के साथ साथ यूनानी रोमन क्लासिकल जो लेखक हैं उनमें आपको दिखाई पड़ेगा। मेगस्थनीज के विवरण में आपको जो है यहाँ स्त्रियों का शासन था ऐसा बताया गया है। और इसके अनुसार हेराक्लीज की पुत्री पांड्या के नाम पर इस देश का नाम पांड्य राजवंश पड़ा। और ये बताया था किसने, ऐसा पता चलता है जो है मेगस्थनीज के विवरण से। और पिलनी भी एक प्रकार से भूगोलवेत्ता है और यह भी एक प्रकार से यात्रा किया करता था, तो पिलनी भी यहाँ महिलाओं के शासन की बात करते हैं। और स्ट्रेबो ने विवरण दिया कि पांड्य वंश के राजा ने 20 ईसा पूर्व में रोमन सम्राट खास करके आगस्टस के दरबार में अपना दूत भेजा था। खारबेल के हाथी गुम्फा अभिलेख की बात की जाए तो वहाँ से पता चलता है कि इसने मतलब कि पांड्य वंश के शासकों ने अपने शासन के बारहवें वर्ष में पांड्य नरेश को पराजित करके उससे मुक्ता मणियों का उपहार प्राप्त किया था, ठीक है, खारबेल को पता चलता, मतलब खारवेल ने ऐसा किया था। तो पांड्य राजवंश के बारे में चीज़ें थी, ये बात ध्यान रखिएगा। और खास करके तीन भागों में इसको हम बांटते हैं पांड्य राजवंश को, इसके इतिहास को समझने के लिए। सबसे पहली बात संगमकालीन पांड्य शासक जो रहे, दूसरी बात छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जो, अ, कांडुगोन के द्वारा स्थापित पांड्य साम्राज्य रहा है उसके बारे में, और दू-, तीसरी बात सुंदर पांड्य के द्वारा तेरहवीं शताब्दी में स्थापित द्वितीय पांड्य साम्राज्य। तो एक प्रकार से तीन तरीके से हम इसको जान पाते हैं, और भी तमाम सारे, अ, शासक रहे इसमें, ठीक है। आइए हम यहाँ से बनने वाले प्रश्नों को जानने का प्रयास करते हैं जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रश्न आपका क्या है सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। पहला प्रश्न आपका आ चुका है, सभी लोग देखिएगा, मतलब कि प्रश्न आपका है, प्रश्न क्या है भाई, प्रश्न है संगम आयोजन के संरक्षक कौन थे, बताएँ फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। The pattern ruler of the Sangam event was, Sangam आयोजन के संरक्षक शासक थे, फटाफट से आप बताइएगा कौन थे भाई, चोल थे, चेर थे, बाण थे या फिर पांड्य थे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल पांड्य शासक जो थे ये संगम के आयोजक थे। ओके, ये बात ध्यान रखिए, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। चले तो मैं कहाँ पहुँचा था, मैं बता रहा था आपको कि भाई प्रश्न आपका क्या था, संगम, अ, जो एक प्रकार से साहित्य था, तो संगम साहित्य का आयोजन हुआ करता था, तो संगम आयोजन के संरक्षक कौन से शासक हुआ करते थे, तो पांड्य शासक, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। तो <clears throat> अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है। मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा इस समय मतलब, अ, तबीयत बहुत ज़्यादा क्या एक प्रकार से बोलने में थोड़ी प्रॉब्लम होती, चूँकि एक प्रकार से आप देख ही रहे हैं किस प्रकार से चीज़ें हो रही हैं, और इस समय, अ, डिस्टर्ब कर रहे हैं हमारे यहाँ पे। आपको बता, बता दूँ कि दो तीन कुत्ते हैं इधर उधर बहुत ज़्यादा, तो मतलब मेरे यहाँ रहते नहीं हैं, लेकिन वो भी एक प्रकार से वो, अ, बैठे ही रहते हैं रात वगैरह में, आप देखते हैं हमेशा, तो इधर उधर कुछ हुआ तो तुरंत भौंकने लगते हैं, तो वही सारी डिस्टर्बेंस हो जाती कभी-कभी, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। चलें तो हम थोड़ा धीरे-धीरे ही बताएंगे, क्योंकि ज़्यादा तेज़ बोलने में थोड़ा दिक्कत हो रही, तो आप लोग थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, छठी शताब्दी ईस्वी में पांड्य शासकों का उत्कर्ष किसके नेतृत्व में हुआ था? Under whose leadership the Pandya rulers, uh, uh, flourished in the sixth century AD. बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। छठी शताब्दी ईस्वी में पांड्य शासकों का उत्कर्ष जो हुआ था वो किसके नेतृत्व में हुआ था? तो किसके नेतृत्व में हुआ था भाई, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो हुआ था किसके नेतृत्व में भाई, तो वो हुआ था आपका, अ, जो है कांडुगोन के नेतृत्व में, ठीक है। किसके नेतृत्व में? कांडुगोन के नेतृत्व में। ऑप्शन नंबर डी में दिए करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, किस पांड्य शासक ने वान मन की उपाधि मतलब कि वान वन की उपाधि धारण की थी, बताएं। Which Pandya ruler assumed the title of <coughs> वन वन। बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा जयंत वर्मन, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, पांड्य वंश का महत्वपूर्ण अभिलेख जो वेलविकुंडी मतलब कि वेलविकुंडी अनु, अनु, मतलब अनुदान पत्र है वो किस पांड्य शासक ने निर्गत करवाया था? बताएं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। Which Pandya ruler has issued the Velvikudi grant letter and important record of the Pandya dynasty? Correct answer क्या होगा इसका, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वारगुण प्रथम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न है, किस पांड्य शासक ने पंडित वत्सल की उपाधि धारण करी थी? बताएं। Which Pandya ruler assumed the title of Pandit Vatsala? बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो पंडित वत्सल की उपाधि धारण करी थी किसने भाई? वरगुण प्रथम ने। किसने धारण करी थी? वरगुण प्रथम ने धारण करी थी, ये बात आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ चुका है, देखेंगे अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो वरगुण प्रथम ऑप्शन नंबर में दिया, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सिंघल नरेश सेन द्वितीय ने किस पांड्य शासक को पराजित किया था? Which Pandya rulers was defeated by the Sinhala king Sen second? बताएं किसको पराजित किया था भाई इसने? तो पराजित किया था श्रीमार श्री वल्लभ को, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, दसवीं शताब्दी के अंत में चोल शासक जो था वीर राजेंद्र, उसने किस पांड्य शासक की हत्या करके उसके राज्य का अधिग्रहण कर लिया था? बताएं। Which Pandya ruler was killed <coughs> sorry killed by the Chola rulers Veer Rajendra towards the end of the tenth century and acquired his kingdom? बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। दसवीं शताब्दी के अंत में चोल शासक वीर राजेंद्र जो था उसने किस पांड्य शासक की हत्या करके उसके राज्य का अधिग्रहण किया था? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वीर केसरी, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, तेरहवां नंबर प्रश्न मतलब कि अगला प्रश्न आपका, तेरहवीं शताब्दी में पांड्य वंश का पुनरुद्धार किस शासक ने किया था? व्हिच रूरल रिसीव मतलब कि revived the Pandya dynasty in the thirteenth century, बताने का प्रयास करें। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? तेरहवीं शताब्दी में पांड्य वंश का पुनरुद्धार किस शासक ने किया, मतलब किस शासक ने किया था भाई? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो किस शासक ने किया था पुनरुद्धार, किस शासक ने किया था भाई? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो इसका पुनरुद्धार किया था सुंदर पांड्य ने, option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न है आपका, वेनिस का सुप्रसिद्ध यात्री मार्को पोलो जो था वो किस पांड्य शासक के दरबार में आया था? बताएं। The famous traveller Marco Polo of Venice visited the court of which Pandya ruler? बताएं करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका। तो बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मारवन जो है मारवर्मन कुलशेखर जो था, ये इस, इस समय इन्हीं का शासन था, पांड्य शासक हैं ये मारवर्मन कुलशेखर, तो इन्हीं के शासनकाल में आया था प्रसिद्ध यात्री जो वेनिस का था या मार्को पोलो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए, तो ध्यान रखिएगा इन प्रश्नों के उत्तर को, ठीक है। चलिए चर्चा करते हैं भाई। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखिएगा। ये प्रश्न जो है आपका मतलब कि ये दसवें चैप्टर से रिलेटेड है आपका, और दसवें चैप्टर का आपके क्या नाम है भाई, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। दसवें चैप्टर का आपके नाम है क्षेत्रीय राजवंश, जो रीजनल डायनेस्टीज रही हैं उनके बारे में जानने का प्रयास। रीजनल डायनेस्टीज में बहुत सारी एक प्रकार से जो है क्षेत्रीय राजवंश रहे हैं, उनमें जैसे द्वार समुद्र का होयसल वंश की बात की जाए तो वो रहा है। इसके अलावा भी आप देखिएगा और भी तमाम सारे जो ना जो है राजवंश रहे क्षेत्रीय राजवंश में, उनसे बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। इसके अलावा आप देखेंगे होयसल वंश के बारे में वारंगल का काकतीय वंश भी फेमस है, जिसमें रुद्रदेव प्रथम, गणपति देव, इन सभी का नाम आता है, ठीक है। और रुद्रमा देवी का नाम भी इसमें आता है, सामग्री रुद्रमा देवी काकतीय राजवंश की चौथी स्वतंत्र शासिका जो थी रुद्रमा देवी ही थी, ये बात आप ध्यान रखिएगा, ओके। इसके अलावा देवगिरी का यादव राजवंश आता है, ठीक है, जिसमें भिल्लम पंचम का नाम आप फेमस देखते हैं। इसके अलावा जो है सिंघड़ इसी के शासक है, महादेव हैं, और जयत्रपाल या फिर जिसको जैतुगी कहा जाता था, तो ये सब भी इसके शासक हैं। इसके अलावा बनवासी का कदम राजवंश भी आपको पता होगा फेमस है, ठीक है, तो उसमें मयूर शर्मन का नाम आता है। इसके अलावा काकुत्स्थ बर्मन का नाम आता है, शांति बर्मन, मृगेश बर्मन, रवि बर्मन, हरि बर्मन, इन सभी का नाम आता है। उसके अलावा पश्चिमी गंगों का राजवंश भी आपको पता होगा, ये भी क्षेत्रीय राजवंश के अंतर्गत ही है। इसमें कोंगिन जो है कोंगनी वर्मन शासक रहे हैं। इसके अलावा हरि बर्मन या आई बर्मन भी उनको कहा जाता था, वो दुर्वी दुर्विनीत, श्री पुरुष, ये सब शासक रहे हैं। शिवकुमार द्वितीय मतलब कि शिवकुमार द्वितीय, राजमल प्रथम, नीति मार्ग प्रथम, राजमल द्वितीय, ठीक है, बुतुक द्वितीय, मार सिंह तृतीय, राजमल चतुर्थ, रक्षक गंग, ये सब रहे हैं। तो ये सब गंग वंश से, ठीक है। तो एक प्रकार से इसके अलावा कलिंग के पूर्वी नरेश गंग नरेश भी रहे हैं इसके क्षेत्रीय शासन में, तो ये बात भी ध्यान रखिएगा। हालांकि हम प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न आपका आ चुका है, पहला प्रश्न आप सभी लोग देखिएगा, पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, बताइएगा प्रश्न आपका क्या दिया हुआ है। प्रश्न है कि दक्षिण भारत के होयसल शासकों की राजधानी क्या थी? What was the capital of Hoysala rules rulers of South India, बताने का प्रयास करेंगे। दक्षिण भारत के होयसल शासकों की राजधानी क्या थी? तो होयसल शासकों की राजधानी थी भाई Dwar Samudra. Option number B correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, दूसरा नंबर प्रश्न है, होयसल शासक स्वतंत्र होने से पूर्व किसके सामंत थे? Whose feudatory was the Hoysala rulers before becoming independent? बताएं, होयसल शासक जो थे स्वतंत्र होने से पहले किसके सामंत थे भाई? तो ये सामंत थे चालुक्यों के। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, अड़तीस नंबर पर, मतलब सॉरी तीसरा नंबर प्रश्न है, होयसल वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली नरेश था, बताएं। The most powerful king of the Hoysala dynasty was, correct answer इसका क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा भाई वीर बल्लाल द्वितीय जो था ये होयसल वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, चौथा नंबर प्रश्न है, होयसल शासकों का काल किस कला के लिए विशेष प्रसिद्ध है? For which art is the period of Hoysala rulers particularly, मतलब पर्टिकुलरली फेमस, बताएं। तो किस कला के लिए विशेष प्रसिद्ध है होयसल शासकों का काल यानी समय? तो खास करके जो फेमस हैं वो स्थापत्य कला के लिए फेमस हैं, ठीक है, आर्टी, आर्किटेक्चर के बारे में। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, पांचवा नंबर प्रश्न है, होयसल वंश का प्रथम स्वतंत्र शासक कौन था? The first independent ruler of the Hoysala dynasty was. तो होयसल वंश का जो प्रथम स्वतंत्र शासक था वो कौन था भाई? वो था विष्णुवर्धन। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, option is right answer. Next question आप देखिएगा, छठा नंबर प्रश्न है, वारंगल के काकतीय वंश का संस्थापक कौन था? The founder of the Kakatiya dynasty of Warangal was, बताए। तो वारंगल के काकतीय वंश का संस्थापक जो था उसका क्या नाम है भाई? उसका नाम था प्रोल प्रथम। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपने तमाम प्रकार के प्रश्नों को जानने का प्रयास किया। अच्छा, आपसे यही प्रश्न पूछ सकता है कि महा-, महारानी रुद्रमा देवी जो थी वो किस राजवंश से संबंधित थी भाई? तो आप क्या बताओगे? तो काकतीय वंश से रिलेटेड थी, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, देवगिरी के यादव वंश का संस्थापक कौन था? तो देवगिरी के यादव वंश का संस्थापक कौन था भाई? भिल्लम। कौन थे भाई? भिल्लम जो थे वो देवगिरी के यादव वंश के संस्थापक थे, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा, ये भी प्रश्न आपका कभी कभी पूछा जाता है कि प्रसिद्ध विद्वान हेमाद्री जो थी, एक प्रकार से प्रसिद्ध विद्वान हेमाद्री किस रा-, यादव राजा के काल में हुए थे, बताएं। तो हेमाद्री जो विद्वान हैं वो किस यादव राजा के काल में हुए थे भाई? तो बताएं। तो वो किस रा-, यादव राजा के काल में हुए थे? तो महादेव जब शासन करा था, महादेव यादव वंश से रिलेटेड है, तो उसी के शासनकाल में हेमाद्री जो या-, विद्वान हैं वो एक प्रकार से उन्हीं के शासनकाल के हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। हेमाद्री वो किस काल के हैं? महादेव के शासनकाल के हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और भी प्रश्न आपसे बन सकते हैं, जैसे कदम्ब राजवंश के संस्थापक आपसे पूछ सकता है, क्षेत्रीय राजवंश के अंतर्गत ही आते कदम्ब राजवंश। तो कदम्ब राजवंश के रा-, संस्थापक कौन है भाई? तो उसके संस्थापक हैं मयूर शर्मन ही, ठीक है, कदम्ब राजवंश के संस्थापक हैं, ये बात आप ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए, ओके।
अच्छा, पश्चिमी गंग किस जो शासक थे पश्चिमी गंग के, वो किस धर्म को मानते थे, यह भी प्रश्न आपका बना हुआ है। तो वो एक प्रकार से जैन धर्म के अनुयायी रहे थे, ठीक है, पश्चिमी गंग शासक जो थे। तो एक प्रकार से ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और अच्छा, पश्चिमी गंगों के राजवंश का संस्थापक नरेश कौन था? तो उसके संस्थापक थे भाई जो है कोंगिनी वर्मन। कौन थे? कोंगनी वर्मन जो थे वो पश्चिमी गंगों के राजवंश के संस्थापक थे, बात ध्यान रखिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। अगला जो प्रश्न है वो आपका है ग्यारहवें चैप्टर से, और ग्यारहवें चैप्टर का आपके क्या नाम है भाई? ग्यारहवें चैप्टर का नाम है दक्षिण पूर्वी एशिया में जो भारतीय संस्कृति का प्रसार हुआ उससे। तो आइए देखते हैं कौन कौन से प्रश्न इससे बन सकते हैं। दक्षिण पूर्वी एशिया जो दक्षिणी पूर्वी एशिया रही उसमें भारतीय संस्कृति का प्रसार किस प्रकार से हुआ है, तो उससे बनने वाले जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसके बारे में जानने का हम प्रयास करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है जो कि आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, ठीक है। चलें हम इसको जानने का प्रयास करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका है कि प्राचीन काल में मध्य एशियाई क्षेत्र को क्या कहा जाता था? द मतलब what was the Central Asian region called in ancient times. फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो प्राचीन काल <coughs> काल में मध्य एशियाई क्षेत्र को क्या बोला जाता था भाई? तो मध्य एशियाई क्षेत्र को बोला जाता था चीनी तुर्किस्तान। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा, चीनी तुर्किस्तान बोला जाता था। ये बात आप ध्यान रखिए, क्या बोला जाता था भाई? चीनी तुर्किस्तान बोला जाता था। ओके, ऑप्शन नंबर इसका कौन सा करेक्ट आंसर होगा? C option is right answer प्रथम का। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, दूसरा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है मध्य एशिया में भारतीय संस्कृति का प्रमुख केंद्र क्या था? What was the main centre of Indian central in Central Asia, बताएँ। तो मध्य एशिया में भारतीय संस्कृति का प्रमुख केंद्र क्या था? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो प्रमुख केंद्र क्या था भाई? तो प्रमुख केंद्र था खेतान, ऑप्शन नंबर मतलब खोतान, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तीसरा नंबर, सुप्रसिद्ध गोमती विहार कहाँ स्थित था? Where was the famous Gomti Vihar located? तो गोमती विहार जो स्थित था वो खोतान में ही स्थित था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में पूछा सक मतलब कि एग्जाम में पूछा सकता है कि कुमार जीव नामक बौद्ध विज्ञान किस मध्य एशियाई स्थल से संबंधित थे? The Buddha the Buddhist scholar named Kumar Jiva belonged to which Central Asia Asian place, बताएं। तो कुमार जीव जो थे खास करके ये कूचा से एक प्रकार से संबंधित थे। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, पांचवा नंबर प्रश्न है, मध्य एशिया में कौन सा धर्म सर्वाधिक लोकप्रिय था? Which reason मतलब region was most popular in Central Asia, बताने का प्रयास करेंगे। तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म जो था वो मध्य एशिया में एक प्रकार से सबसे लोकप्रिय धर्म माना जाता था, जो कि इसका प्रचार प्रसार भी उस समय हुआ था खूब दबा करके। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, <coughs> अगला प्रश्न, छठा नंबर प्रश्न, तिब्बती वर्णमाला का आविष्कार कहाँ हुआ था? Where was the Tibetan alphabet in invented, बताएं। तो तिब्बती वर्णमाला का आविष्कार कहाँ पर हुआ था भाई? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तिब्बती वर्णमाला का जो आविष्कार हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? वो नालंदा में हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा छठवें का। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, सातवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है कि भारतीय विश्वविद्यालयों के अनुकरण पर समय विहार और शाक्य विहार, बताएं समय विहार और शाक्य विहार कहाँ निर्मित हुए थे भारतीय विश्वविद्यालयों के अनुकरण पर? Where was Samay Vihar and Shakya Vihar built the model of Indian universities, बताएं। तो भारतीय विश्वविद्यालयों के अनुकरण पर समय विहार और शाक्य विहार जो बनाए गए थे वो बनाए गए थे कहाँ पर भाई? तिब्बत में। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, आठवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न है, चीन में बौद्ध धर्म का प्रवेश किस वंश के शासक के समय हुआ था? आ, बताएं। Buddhism was introduced in China during the reign of which dynasty, बताएं। चीन आ, में चीन में जो बौद्ध धर्म का प्रवेश हुआ वो किस वंश के शासनकाल में हुआ था? उस समय वहाँ पर किस वंश का शासक था? तो खास करके हांस हान वंश का शासन था। तो चीन में बौद्ध धर्म का प्रवेश जो था वो हान वंश के शासक के समय में हुआ था। ओके, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय विद्वान धर्मरत्न और कश्यप मातंग के निवास के लिए श्वेताश्व विहार कहाँ निर्मित हुआ था? बताएं। Where was the Shvetashva Vihar built for the residence of Indian scholars Dharmaratna and Kashyap Matang, बताएं। भारतीय विद्वान धर्मरत्न और कश्यप मातंग के निवास के लिए श्वेताश्व विहार कहाँ बनवाया गया था, कहाँ निर्मित किया गया था, बताएं। तो ये निर्मित हुआ था कहाँ पर भाई? चाइना में। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिए, दसवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है कि दक्षिणी पूर्वी देशों में भारतीय संस्कृति का सर्वप्रथम प्रसार जो हुआ था कहाँ पर हुआ था? Where was the first spread of Indian culture in South Asian या साउथ ईस्टर्न कंट्रीज, बताएं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका कंबुज। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। दक्षिणी पूर्वी देशों में भारतीय संस्कृति का सर्वप्रथम प्रसार जो हुआ था वो कंबुज में हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार ने आपने ग्यारहवें चैप्टर से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जाना और समझा, ठीक है। और भी कुछ प्रश्न इससे बन सकते हैं, ये बात भी ध्यान रखिए। जैसे कि आपसे पूछ सकता है कि थाईलैंड का प्राचीन नाम क्या था, Who was the ancient name of Thailand, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो थाईलैंड का वास्तविक नाम क्या था बताइएगा सभी लोग फटाफट से, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो थाईलैंड का जो वास्तविक नाम था भाई वो क्या था? श्याम। थाईलैंड का वास्तविक नाम क्या था? श्याम नाम था। क्या नाम था भाई थाईलैंड का वास्तविक नाम? श्याम, ठीक है। तो ये प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट है, परीक्षा के लिए आ सकता है।
अगला प्रश्न आप ध्यान से सुनिएगा, बोरोबुदुर स्तूप का निर्माण किस स्थल पर हुआ था भाई बताएं। बोरोबुदुर स्तूप का निर्माण किस स्थान पर हुआ था बताएं। तो ये जो हुआ था वो किस स्थान पर हुआ था? जावा, आपको पता होगा जावा द्वीप है, सुमात्रा और जावा इंडोनेशिया के दो द्वीप है, तो जावा द्वीप जो है वहीं पर बोरोबुदुर स्तूप का निर्माण किया गया था। तो ये बात ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और भी प्रश्न आपके बन सकते हैं, जैसे कि आपसे पूछ सकता है कि आ, जो है अंकोर वाट का सुप्रसिद्ध मंदिर कहाँ बनाया गया था? तो बताएं भाई, अंकोर वाट का सुप्रसिद्ध मंदिर कहाँ पर बनवाया गया था? तो वो बनवाया गया था कहाँ पर भाई? कंबुज में। कहाँ पर? कंबुज में बनवाया गया था। कौन सा मंदिर? अंकोर वाट का सुप्रसिद्ध मंदिर। आपसे एग्जाम में पूछेगा कि अंकोर वाट का सुप्रसिद्ध मंदिर कहाँ बनवाया गया था, तो आप क्या लगाओगे? कंबुज में बनवाया गया था। ठीक है, क्लियर, सारी चीज़ समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं और अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। अगला जो चैप्टर है आपका वो कौन सा चैप्टर है भाई? अगला चैप्टर है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मतलब चैप्टर है, बारहवां चैप्टर है, तो इससे बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानेंगे। चलें प्रश्नों के समझते हैं। तो बारहवीं चैप्टर का आपके नाम है दक्षिण भारत में सामाजिक और आर्थिक जीवन, यानी social and economic life in South India. ठीक है, तो इसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे, सामाजिक जीवन के बारे में, सोशल लाइफ के बारे में दक्षिण भारत की, ठीक है, और उसके आर्थिक जीवन के बारे में। ओके, तो आइए देखते हैं कौन कौन से प्रश्न इसके बनते हैं और किस प्रकार से उनके उत्तर आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे आपकी परीक्षा की दृष्टि से। आइए चर्चा करते हैं। एक बार फटाफट से आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप आसानी से पढ़ते रहें। देखिए अगला प्रश्न आपका आ चुका, दूसरा नंबर प्रश्न देखिएगा, दक्षिण भारत में ब्राह्मणों को अनुदानित गांव क्या कहलाते थे? यानी कि जो दक्षिण भारत में जो ब्राह्मणों को दान में एक प्रकार से गांव दे दिए जाते थे उनको क्या कहा जाता था? What were the grant village villages to Brahmins in South India called, बताएं। तो उसको क्या बोलते थे भाई? उसको बोलते थे अग्रहार। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनको क्या बोलते थे? अग्रहार बोलते थे। दक्षिण भारत में जो ब्राह्मणों को जो दान में भूमि दी दे दी, दे दी जाती थी उस भूमि को अग्रहार बोला जाता था। ये बात ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न देखिएगा, प्रश्न आपका है, ह्वेन सांग ने किस दक्षिण भारतीय शासक को क्षत्रिय वर्ण का बताया है? बताएं। Which South Indian ruler has been described by Hiuen Tsang as a Kshatriya class, बताएं। ह्वेन सांग जो कि एक प्रकार से चाइना का एक प्रकार से यात्री है, तो ह्वेन सांग ने किस दक्षिण भारतीय शासक को क्षत्रिय वंश का या क्षत्रिय वर्ण का बताया? बताएं। सोमेश्वर प्रथम को, महेंद्र वर्मन प्रथम को, नरसिंह वर्मन प्रथम को या पुलकेशिन द्वितीय को? तो किसको बताया था उसने भाई? उसने पुलकेशिन द्वितीय को बताया था। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, चूंकि हर्ष के समकालीन ही है पुलकेशिन द्वितीय और पराजित भी किया हर्षवर्धन को। और ह्वेन सांग के समय मतलब पूछा था कि ह्वेन सांग किसके समय काल में भारत आया था, तो बताया था कि भाई उसके हर्षवर्धन के समय काल में। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न आपका है रायचूर दुआब की प्रशासिका, दुआब माने होता है दो नदियों के बीच का क्षेत्र, तो रायचूर दुआब की अगर बात की जाए, रायचूर दुआब की प्रशासिका जो थी चंद्रवल्लभा, वो किस राष्ट्रकूट शासक की पुत्री थी? बताएं। Chandravallabha the administrator of Raichur Doab was the daughter of which Rashtrakuta, Rashtrakuta ruler? बताएं। जो रायचूर दुआब की प्रशासिका थी चंद्रवल्लभा, वो किस राष्ट्रकूट शासक की पुत्री थी भाई? तो किसकी पुत्री थी वो? वो अमोघ वर्ष की पुत्री थी। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, पांचवा नंबर प्रश्न है, दक्षिण भारतीय शासकों ने उत्तर भारत के समान किस प्रकार के आर्थिक जीवन को प्रोत्साहन दिया? Which type of economic life was encouraged by the South Indian rurals similars या similar to that of North India? दक्षिण भारतीय शासकों ने उत्तर भारत के समान किस प्रकार के आर्थिक जीवन को प्रोत्साहन दिया? तो उन्होंने किस प्रकार के जीवन को प्रोत्साहन दिया भाई? वार्ता। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। दक्षिण भारतीय शासकों ने उत्तर भारत के समान, अ, जो है वार्ता प्रकार के आर्थिक जीवन को प्रोत्साहन दिया। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, छठा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। छठवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्या है भाई? प्रश्न है कि दक्षिण भारत में वर्षा पर आधारित कृषि भूमि क्या कहलाती है? What was the agricultural land based on rain in South India called? यानी दक्षिण भारत में वर्षा पर आधारित जो कृषि भूमि है उस भूमि को हम क्या बोलते हैं? तो उस भूमि को हम बोलते हैं क्या? देव मातृका बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नदी, एक प्रकार से देव मातृका। ऑप्शन नंबर इसका, अ, डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न है दक्षिण भारत में मंदिरों को प्रदत्त भूमि क्या कहलाती थी? What was the land given to temples in South India called? बताएं। तो दक्षिण भारत में जो मंदिरों को भूमि दे दी जाती थी उस भूमि को हम क्या बोलते थे? तो उस भूमि को हम क्या बोलते थे भाई? देवदान कहते थे उसको। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, आठवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है कि दक्षिण भारत में शासकों के द्वारा सिंचाई के लिए बनवाए गए छोटे जलकुंड क्या कहलाते थे? What were the small water tanks built by the rurals for irrigation in South India called? बताएं। दक्षिण भारत में शासकों के द्वारा सिंचाई के लिए बनवाए गए छोटे जलकुंड क्या कहलाते थे? तो छोटे जलकुंड को वापी बोला जाता था। क्या बोलते थे? वापी। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न नौवां नंबर, दक्षिण भारत के किस राजवंश ने श्रीरंग टापू के नीचे बड़ा बांध बनवाया था? बताएं। Which dynasty of South India built a big dam under श्रीरंगम आइसलैंड मतलब इसलैंड, बताएं करेक्ट आंसर क्या होगा। दक्षिण भारत के किस राजवंश ने श्रीरंगम टापू के नीचे बड़ा बांध बनवाया था? तो किस शासक ने बनवाया था भाई? वो चोल शासकों ने बनवाया था। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, दसवां नंबर देखिएगा। रट्ट सरोवर का निर्माण किस वंश के शासकों ने करवाया था? The rulers of which dynasty got Ratta Sarovar built, बताएं। तो ये बनवाया था खास करके गंग वंश के शासकों ने रट्ट सरोवर का निर्माण करवाया था। Option number A correct answer होगा। और अगला <coughs> सॉरी अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। ग्यारहवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, मार्को पोलो ने किस राज्य में अदरक और दालचीनी के उत्पादन का उल्लेख किया है? In which state has Marco Polo mentioned the production of ginger and cinnamon, बताएं। यानी कि दालचीनी और जो अदरक है इसका उत्पादन का उल्लेख किस राज्य में किया है मार्को पोलो ने? तो किस राज्य में किया है भाई? तो वो पांड्य शासकों के वंश में बताया है कि भाई अदरक और दालचीनी का उत्पादन मिलता है, मतलब ये लोग क्या करते थे, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने बारहवें चैप्टर से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देख लिया, और भी प्रश्न यहाँ पर बन सकते हैं आपसे। ऐसे आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि दक्षिण भारतीय आर्थिक जीवन में प्रमुख जो है भूमिका निभाने वाले संघ जो होते थे वो क्या कहलाते थे? तो उस संघों को हम क्या बोलते थे भाई? तो उनको श्रेणी बोला जाता था, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, यह भी प्रश्न आपसे बन सकता है कि यात्रा करने वाले व्यापारियों का जो संगठन हुआ करता था प्राचीन काल में, उसको क्या कहते थे? यात्रा करने वाले जो यात्रियों का या व्यापारियों का जो संगठन होता था, जो यात्रा करने वाले व्यापारी होते थे, जो उनका संगठन होता था, वो संगठन क्या कहलाता था? तो उस संगठन को सार्थ बोला जाता था। क्या बोलते थे भाई? सार्थ बोलते थे। तो ये सब ध्यान रखिएगा, एग्जाम में प्रश्न आपके आ सकता है। ओके, तो इस प्रकार से आपने तमाम सारे प्रश्नों को जाना, समझा और परखा। तो बहुत सारे प्रश्न आपको यहाँ से समझने चाहिए। तो ये सब प्रश्न आपके हो चुके हैं और आपको पता होगा कि शुरुआती जो चैप्टर्स रहे हैं उनसे बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में हमने ऑलरेडी आपको बता रखा है, आप लोगों ने उसको देखा ही होगा। तो ये चोल वंश के प्रारंभिक काल में नरेश, ये सब मैंने आपको बता ही दिया था। तो बहुत सारे प्रश्न आपके पहले वाले model Paper में हो चुके हैं और दूसरे वाले model Paper में मैंने आपको बता दिया ये model Paper मतलब की। और एक जो एक प्रकार जिस प्रकार से हमने अभी कल और परसों आपको पता होगा कि हिंदी का, ज्योग्राफी का और, और सोशियोलॉजी का मैंने जो एक प्रकार से model Paper दिया है, question answer का एक प्रकार से जो हमने बताया है कि ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए रिवीजन क्लास के तौर पर, उसी प्रकार से हम मध्यकालीन और history मतलब कि मध्यकालीन इतिहास और केवल इतिहास दोनों का मैं दे दूंगा, मतलब मध्यकालीन इतिहास और prachin itihas. तो मध्यकालीन इतिहास को केवल history कहते हैं और इसको prachin itihas. तो prachin itihas का और मध्यकालीन इतिहास का दोनों का मैं दे दूंगा महासंग्राम रिवीजन क्लास, जो कि objective वालों के लिए होगी। और फिर उसके बाद दूसरा जो आएगा महासंग्राम वीडियो, वो एक प्रकार से बड़े-बड़े प्रश्नों का होगा। और फिर एक प्रकार से model Paper तो मैं दूंगा ही, और objective type के प्रश्नों के साथ ही साथ मैं चैप्टर वाइज वीडियो भी प्रोवाइड करवाऊंगा। तो इन चैप्टर से वीडियो आपको बोर्ड पर मैं पढ़ाने का प्रयास करूंगा, तो चिंता मत करिएगा आप सभी लोग, ठीक है। तो तमाम प्रकार के प्रश्न आप देख सकते हैं, मैंने सभी प्रश्नों के उत्तर को आपको बता दिया है। और इसका पीडीएफ जो होगा अपना जो एक प्रकार से क्या है वो आ, क्या बोलते हैं उसको, एप्लीकेशन, तो उस पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। SHUKLA STUDY POINT play store पर आप डाउनलोड कर लीजिएगा सर्च करके, वो अपना ही एप्लीकेशन है। तो वहाँ पर आपको पीडीएफ कुछ सब्जेक्ट की आपको मिल जाएगी और बाकी इसकी भी पीडीएफ मैं सेंड कर दूंगा, एक दो दिनों में आपकी पीडीएफ ये भी चली जाएगी, ठीक है। तो जुड़े रहेंगे उससे तो बहुत ही हेल्प होगी आगे वाले आने वाले समय में आपकी उससे, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से हमने समझा prachin itihas के बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो बारह चैप्टर हैं कुल मिलाकर के दक्षिण भारत के राजनीतिक इतिहास के बारे में समझते हुए हमने एक हज़ार ईस्वी से लेकर के तेरह सौ ईस्वी तक के इतिहास के बारे में जाना, जिसमें हमने संगम साहित्य से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न आपके आएंगे परीक्षा में, ठीक है। तो संगम साहित्य बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के लिए। लगभग अगर लिखित परीक्षा आपकी होती है तो संगम साहित्य से लगभग दो से तीन प्रश्न आपके आएंगे, और अगर objective परीक्षा आपकी है तो लगभग और लगभग यहाँ से दस से बारह प्रश्न आपके केवल संगम साहित्य से ही बनने वाले हैं। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो इन सभी चीज़ों को आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से संगम के बारे में मैंने आपको बताया था। प्रथम संगम के बारे में बताया था कि इसका आयोजन जो हुआ था वो पांड्य शासकों की राजधानी मतलब में हुआ था, पांड्य शासकों के द्वारा किया गया था, मथुरा में किया गया था, मदुरई जिसको बोलते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और प्रथम संगम के अध्यक्ष कौन थे? अगस्त्य ऋषि स्वयं थे, ओके, बात ध्यान रखिएगा। और दूसरा संगम मैंने आपको बताया था कि द्वितीय संगम जो हुआ था इसका आयोजन भी पांड्य शासकों के द्वारा ही किया गया था, और आ, इसका जो एक प्रकार से आ, किस नगर में किया गया था द्वितीय संगम का आयोजन, तो कपाटपुरम में किया गया था, अलवाई में किया गया था, ये सब मैंने आपको बताया। तो मैं एक प्रकार से रिवीजन आपको करवा रहा हूँ, ठीक है। ऋषि अगस्त्य जो थे वो द्वितीय संगम के भी अध्यक्ष थे। और बात की है तृतीय संगम की, तो तृतीय संगम का आयोजन जो था ये पांड्य शासकों के द्वारा ही किया गया था, और इसकी राजधानी फिर से मदुरै रखी गई थी, यानी कि मदुरई जिसको बोलते हैं उस, उसको रखी गई थी, ओके। तो एक प्रकार से ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और इसके जो आ, वो रहे हैं खास करके तृतीय संगम के अध्यक्ष वो बदल गए थे, ये बात ध्यान रखिएगा। तृतीय संगम के अध्यक्ष कौन थे? नक्कीरर थे। कौन थे भाई? नक्कीरर जो थे वो तृतीय संगम के अध्यक्ष थे। तो इस प्रकार से मैंने आपको संगम के बारे में बताया था तो आपको पता होगा। संगम साहित्य जो है दक्षिण भारत के इतिहास के बारे में खूब अच्छी जानकारी देता है, ये बात ध्यान रखिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिए। गुड नाइट, I love you, बहुत बहुत धन्यवाद।